Manufacturing System या फिर Manufacturing Process. देखिए कस्टमर की अलग-अलग नीड्स होती हैं और उस नीड्स को फुलफिल करने के लिए अलग-अलग प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल हैं। कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसकी रिक्वायरमेंट कस्टमर को कंटिन्यूअस यानी कि हर दिन पूरे 365 दिन जो है उसकी रिक्वायरमेंट होती है। क्लियर, यानी कि उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, कंटिन्यूअस है। वहीं पे कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसकी रिक्वायरमेंट कभी-कभी होती है। क्लियर, वहीं पे कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जो कि कॉमन प्रोडक्ट होते हैं जिसको सभी लोगों को चाहिए होता है, सभी कस्टमर्स को चाहिए होता है। और कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जो कि स्पेशलाइज्ड होते हैं, यानी कि सिर्फ आप ही को चाहिए होगा, वो प्रोडक्ट दूसरा यूज़ नहीं कर सकता, वो सिर्फ आप ही यूज़ कर सकते हो, यानी कि कस्टमाइज प्रोडक्ट होता है। तो अलग-अलग नीड के बेसिस पे अलग-अलग प्रोडक्ट के लिए अलग-अलग प्रोडक्शन मेथड जो है यूज़ किया जाता है। तो उसी को हम Manufacturing System या फिर Manufacturing Process कहते हैं। A production method that is design to easily adopt to change in the type and quantity of the product being manufactured, उसी को क्या कहेंगे, Manufacturing System या फिर Manufacturing Process. तो यहाँ पे दो टाइप के ब्रॉडली जो है दो टाइप के Manufacturing System होते हैं, एक होता है कॉन्टिन्यूअस, एक होता है इंटरमिटेंट, जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। तो the activity और the combination of activities which is mainly perform to convert a given raw material into a product of different shapes, size, with और without making any kind of changes in the mechanical और physical properties of the product material is termed as manufacturing process और प्रोडक्शन सिस्टम। यानी Manufacturing System फिर Manufacturing Process क्या हो गया, ये एक्टिविटी है फिर कॉम्बिनेशन ऑफ एक्टिविटी है जहां पे रॉ मटेरियल को कन्वर्ट किया जाता है प्रोडक्ट में, डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के, डिफरेंट डिफरेंट साइज के प्रोडक्ट डेवलप किए जाते हैं। कुछ में जो है मैकेनिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज चेंज की जाती है, कुछ में मैकेनिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज चेंज नहीं की जाती है, तो उसी को Manufacturing System कहा जाता है। क्लियर, तो Manufacturing System जो है वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। तो ब्रॉडली दो टाइप में डिवाइड किया गया है, एक है कॉन्टिन्यूअस Manufacturing System या फिर प्रोसेस और दूसरा है इंटरमिटेंट Manufacturing System या फिर Manufacturing Process. तो कॉन्टिन्यूअस Manufacturing System या प्रोसेस क्या होता है, देखिए नाम से क्लियर है, कॉन्टिन्यूअस यानी कि ऐसे प्रोडक्ट जिनका डेवलपमेंट कंटिन्यूअस होता रहता है, उनकी नीड मार्केट में हमेशा रहती है और उनका प्रोडक्शन कंटिन्यूअस चलता रहता है। तो उस टाइप के Manufacturing System को, प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, कॉन्टिन्यूअस। जैसे आप सपोज करिए फूड इंडस्ट्री में बिस्किट है, तो बिस्किट की डिमांड क्या है, मार्केट में हमेशा बनी रहती है, तो बिस्किट का प्रोडक्शन भी क्या होगा, कंटिन्यूअस बेसिस पे चलता रहता है। तो ये जो Manufacturing System वहां पे होगा वो कौन सा Manufacturing System होगा, कंटिन्यूअस मैन्युफैक्चरिंग, यानी कि मास, यहाँ पे Mass production होता है। भाई बिस्किट है, एक दो को नहीं, बिस्किट है सभी को चाहिए, तो उसका जो है स्टैंडर्ड साइज होता है, स्टैंडर्ड शेप होता है, और उसी स्टैंडर्ड साइज शेप को डिसाइड करके उसी के बाद उसके बाद कंटिन्यूअस उसका प्रोडक्शन चलता रहता है। यहाँ रॉ मटेरियल यूज किया जा रहा है, मशीन चल रही है, प्रोडक्शन हो रहा है, रॉ मटेरियल आ रहा है, प्रोडक्ट मशीन चल रही है, प्रोडक्शन हो रहा है। तो कंटिन्यूअस प्रोडक्शन यहाँ पे होता रहता है, ये नहीं कि रुक गए या फिर बंद कर दिया कुछ महीनों के लिए, कुछ सालों के लिए। क्यों? क्योंकि अगर कहीं पे आपने प्रोडक्शन इसका रोक दिया तो फिर क्या होगा, मार्केट में सप्लाई कम हो जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी, तो आपका नुकसान होगा, और वहीं पे हो सकता है कि कॉम्पिटिटर कोई दूसरा आ गया तो उसका फायदा हो जाएगा। तो कंटिन्यूअस Manufacturing System जहां पे प्रोडक्ट की डिमांड कंटिन्यूअस रहती है मार्केट में और उसके लिए प्रोडक्शन भी कंटिन्यूअस चलता रहता है। तो also known as flow production system, use to produce और process product without interruption by constantly supplying raw material. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो प्रोडक्शन प्रोसेस होता है उसको रोका नहीं जाता है, बस आपको रॉ मटेरियल ले आना है, प्रोडक्शन प्रोसेस चलता रहेगा और प्रोडक्ट बनता रहेगा। जैसा कि हमने बताया बिस्किट का, तो बिस्किट क्या है, बिस्किट जो है आज के टाइम पे बेसिक नेसेसरी हो गई और Mass production होता है, सबको बिस्किट चाहिए होते हैं खाने को, तो उसको रॉ मटेरियल ले आते हैं लोग और प्रोडक्शन प्रोसेस चलता रहता है और कन्वर्ट होता है और प्रोडक्शन प्रोडक्ट बनता रहता है, मार्केट में हमेशा अवेलेबल रहता है। तो a type of production system in which materials being processed are continuously in motion. तो यहाँ पे क्या होता है कि कंटिन्यूअसली प्रोडक्शन हो रहा होता है। जैसा कि हमने बताया कि फूड इंडस्ट्री हो गया, फ्यूल इंडस्ट्री हो गया, यहाँ पे क्या होता है कि कंटिन्यूअस प्रोडक्शन हो रहा होता है। तो इस केस में जो कंटिन्यूअस Manufacturing System है, प्रोसेस है, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग किसकी की जाती है, जो कि सिमिलर प्रोडक्ट होते हैं, यानी कि जहाँ पे आप शेप या साइज में ज़्यादा चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे जैसे बिस्किट है तो बिस्किट का क्या है, एक स्टैंडर्ड साइज है, एक स्टैंडर्ड शेप है और उसी में जो है उसमें आपने इंग्रेडिएंट्स भी वहाँ पे फिक्स हो जाते हैं कि क्या क्या कितना मिक्स करना है और उसके बाद उसकी जो प्रोडक्शन प्रोसेस कंटिन्यूस चलती रहती है। तो प्रोडक्ट स्टैंडर्डाइजेशन होता है कंटिन्यूस Manufacturing System में। प्रोडक्ट स्टैंडर्डाइजेशन नहीं होगा, यानी कि एक फिक्स जो है क्राइटेरिया नहीं होगा, तो वहाँ पे क्या होगा कि कंटिन्यूस फ्लो नहीं हो पाएगा। Keeps machine and equipment totally busy. तो यहाँ पे कंटिन्यूस काम हो रहा है तो जो भी मशीन है, जो भी लेबर्स हैं, जो भी इक्विपमेंट है, सब क्या है कंटिन्यूस काम करते रहते हैं। जो भी उनका टाइमिंग होगा, जो भी उनका शिफ्ट होगा, उस टाइम पे शिफ्ट पे काम होता रहता है। There is a fixed path material handling. तो यहाँ पे क्या है, एक फिक्स्ड पाथ होता है, यहाँ पे पता होता है कि अगला काम क्या है, अगला काम क्या है, अगला काम क्या है, और फिक्स्ड पाथ है क्योंकि कंटिन्यूस है, वही रिपीट एक तरीके का क्या है, ये रिपीटेटिव जॉब होता है। यहाँ पे goods are produced on a large scale for stocking and selling. तो यहाँ पे जो गुड्स बनते हैं कंटिन्यूस Manufacturing System जो भी यूज करते हैं, वहाँ पे गुड्स जो है लार्ज क्वांटिटी में बनाते हैं क्योंकि उसकी मार्केट में डिमांड भी कंटिन्यूस होती रहती है और वो लोग उसका प्रोडक्शन करके स्टॉक में रखते भी हैं जिससे कि आगे चल के उसको सेल करते रहें, और जैसे स्टॉक में खत्म होगा, खत्म हो रहा होता है, यहाँ पे उसका प्रोडक्शन चल रहा होता है। क्लियर। तो कंटिन्यूस Manufacturing System में ही आता है Mass production. Mass production क्या है भाई, मास मतलब कि लार्ज स्केल में प्रोडक्शन हो रहा है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोडक्शन हो रहा है। तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी प्रोडक्शन हो रहा है तो किसका होता है, आइडेंटिकल गुड्स का ही बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोडक्शन होता है, यानी कि जो सेम टाइप के गुड्स होते हैं। जैसे बिस्किट का बताया तो बिस्किट क्या है, सेम टाइप का है, उसका प्रोडक्शन होता रहता है। ऑयल हो गया, फ्यूल हो गया, तो ये क्या है, सेम टाइप के प्रोडक्शन, इसमें कोई डिजाइन तो चेंज करना नहीं है। तो यहाँ पे क्या है कि प्रोडक्शन कंटिन्यूस Mass production में लार्ज स्केल में प्रोडक्शन हो रहा होता है। तो manufacturing many identical goods at once, यानी कि एक ही बार में बहुत सारे आइडेंटिकल गुड्स को आप प्रोड्यूस कर रहे हो तो वो चीज़ क्या कहलाएगी, Mass production कहलाएगी। Large scale production of standardised goods और कंपोनेंट। तो यहाँ पे क्या है, लार्ज स्केल में जो है प्रोडक्शन होता है, जो भी स्टैंडर्डाइज्ड गुड्स होते हैं फिर कंपोनेंट होता है। तो mass production is the industrial technique to produce large quantity of similar product on constant flow. तो यहाँ पे क्या है कि ये इंडस्ट्रियल टेक्निक होता है जहाँ पे जो इंडस्ट्रीज होती हैं वो लार्ज क्वांटिटी अगर प्रोड्यूस करनी होती है किसी सिमिलर प्रोडक्ट की, तो वो जो है कॉन्स्टेंट जो है कंटिन्यूस Manufacturing System या फिर Mass production Manufacturing System जो है यूज करते हैं। Company produces different type of product on a large scale and stock them in warehouse until they are demanded in the market. जैसे कि टूथपेस्ट हो गया, सोप हो गया, कॉम हो गया, ये सब क्या है, Mass production होता है, इनका कंटिन्यूस फ्लो चलता रहता है, मार्केट में डिमांड हमेशा बनी रहती है, तो इनका जो है लार्ज स्केल में प्रोडक्शन हो रहा होता है। नेक्स्ट है इंटरमिटेंट Manufacturing System या फिर इंटरमिटेंट Manufacturing Process. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो प्रोडक्शन सिस्टम है ना वो कंटिन्यूअस नहीं होता है, रुकता है फिर चलता है, फिर रुकता है फिर चलता है। क्लियर? तो इंटरमिटेंट में something that start and stop at irregular interval, यानी कि कोई ऐसा प्रोडक्शन सिस्टम जहाँ पे शुरुआत हुआ और फिर रुक गया, फिर कुछ महीने बाद या फिर कुछ दिनों बाद फिर शुरुआत हुआ फिर रुक गया, तो इस टाइप के Manufacturing System को क्या कहते हैं, इंटरमिटेंट हम Manufacturing System कहते हैं। जैसे कि अब एक छोटा सा एग्जाम्पल लीजिए, बार्बर शॉप। तो बार्बर शॉप में क्या होता है कि क्या वो कंटिन्यूस परफॉर्म करते हैं, कंटिन्यूस बाल काट रहे होते हैं? नहीं, कोई कस्टमर आया बाल काटेंगे, कस्टमर चला गया तो वेट करेंगे जब तक कि कोई दूसरा कस्टमर नहीं आएगा। रेस्टोरेंट का एग्जाम्पल देखिए तो रेस्टोरेंट में क्या है, कोई रेस्टोरेंट खाना खाने आता है तो वहाँ पे प्रोडक्शन में होगा, कोई अगर खाना खाने नहीं आया, डिनर करने नहीं आता है, लंच करने नहीं जाता है तो प्रोडक्शन नहीं होता है। तो ये इंटरमिटेंट Manufacturing System होता है। Clear? Goods are produced based on customer order. These goods are produced on small scale, the flow of production is intermittent. यहाँ पे क्या है कि ये जो गुड्स होते हैं स्मॉल स्केल में प्रोड्यूस होते हैं, भाई जैसा कस्टमर आएगा तो प्रोडक्शन होगा, कस्टमर डिमांड करेगा तो प्रोडक्शन होगा, नहीं तो नहीं होगा। क्लियर? और स्मॉल स्केल में होता है क्योंकि कस्टमाइज होता है, और फ्लो ऑफ प्रोडक्शन क्या है वो इंटरमिटेंट है, यानी कि इरेगुलर होता है यहाँ पे फ्लो ऑफ प्रोडक्शन। क्लियर? तो these products are of different size. Intermittent manufacturing में ऐसे प्रोडक्ट जो डिफरेंट साइजेस के होते हैं उनका जो है इंटरमिटेंट Manufacturing System या प्रोसेस एप्लीकेबल होता है। जैसे कि शूज़ आप जो है देख लीजिए, तो शूज़ का क्या है डिफरेंट डिफरेंट साइज में बनते हैं। तो यहाँ पे क्या है कंटिन्यूअस आप नौ नंबर के बनाए चले जा रहे हो, ऐसा नहीं है। कुछ दिनों बाद आप जो है सपोज करिए कि आज नौ नंबर का शूज़ बनाया आपने, कल आठ नंबर का बनाओगे, उसके बाद सात नंबर का बनाओगे। तो यहाँ पे क्या है प्रोडक्शन कंटिन्यूस नहीं है, प्रोडक्शन रुक रुक के चल रहा है। क्लियर? शूज़ में यही हुआ ना कि डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के हैं, तो आपने किसी दिन आठ का बनाया, किसी दिन नौ का बनाया, किसी दिन सात का बनाया, तो ये प्रोडक्शन रुक रुक के चल रहा है। The design of these product goes on changing, जो डिजाइन है वो भी क्या है चेंज होता रहता है। नौ का हो सकता है कि शेप अलग होगा, आठ का शेप अलग होगा, छः का शेप अलग होगा। तो intermittent, it keeps changing according to the design and size of the product, therefore this system is very flexible. तो जो इंटरमिटेंट मैन्युफैक्चरिंग होता है वो क्या है, फ्लेक्सिबल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे डिजाइन, साइज वो सब क्या हो रहा है, चेंज होता रहता है। अब गोल्ड का एग्जांपल ले लीजिए, तो गोल्ड में भी क्या होता है, अलग अलग डिज़ाइन के जो है वहाँ पे गोल्ड ज्वेलरीज बनते हैं, तो वहाँ पे क्या है कि इंटरमिटेंट होता है। टेलर का एग्जांपल ले लीजिए, तो टेलर क्या है, जैसे कि लोग अपना कपड़ा टेलर के पास सिलवाने जाते हैं तो कोई लंबा है, कोई छोटा है, कोई मोटा है, कोई पतला है, तो वहाँ पे क्या है सबकी बॉडी का शेप जो है अलग अलग साइज़ में है। तो टेलर क्या है कंटिन्यूस एक ही साइज़ में तो प्रोडक्ट नहीं, कपड़े नहीं सिल रहा होता ना, वो जैसे जैसे उसके पास जो जो आएंगे उसी हिसाब से वो जो है उस साइज़ का कपड़ा वो सिलता रहता है। तो that is intermittent manufacturing system. तो इसमें भी अलग अलग टाइप के होते हैं, जैसे जॉब बेस्ड, Batch Production और Project प्रोडक्शन। तो जॉब बेस्ड या फिर Job shop manufacturing System कहते हैं इसको। तो जॉब बेस्ड या Job shop मतलब कि जब जॉब आएगा तो काम होगा, प्रोडक्शन होगा, और जब जॉब नहीं आएगा तो काम नहीं होगा, प्रोडक्शन नहीं होगा। It makes small batches of custom goods exam specifically for one customer. तो यहाँ पे क्या होता है कि स्मॉल बैचेस जो है वहाँ पे गुड्स के बनाए जाते हैं और खासकर एक कस्टमर के लिए बनाते हैं। Most of the goods it make require a specific setup, और हर गुड्स के लिए जो है एक स्पेसिफिक सेटअप यहाँ पे जो है चाहिए होता है। Entails handling of the entire task either by single employee और group of employ. तो यहाँ पे जो काम होता है या तो किसी एक सिंगल एम्प्लॉय द्वारा किया जाएगा या फिर कोई ग्रुप ऑफ एम्प्लॉय जो है वो उस पूरे काम को करता है। जैसे कि रेस्टोरेंट में चले गए तो रेस्टोरेंट में अगर कोई कस्टमर आ जाता है, तीन चार लोग खाने के लिए आ जाते हैं, तो पूरा स्टाफ जो है, वेटर हो गया, जो खाना बना रहे हैं, वो सब एक्टिव हो जाते हैं। वहीं पे बार्बर शॉप पे चले गए तो जो बाल काटने वाला है वो एक्टिव हो जाता है, वो काम करता है, पूरे टास्क को परफॉर्म करता है। तो that is job based है job shop manufacturing. A hair dresser, a tailor, construction of bridge, तो ये सब क्या है, Job shop है, जॉब बेस्ड होता है, यानी कि जॉब आएगा तो इसके बाद मैन्युफैक्चरिंग होगा, जॉब नहीं आएगा तो मैन्युफैक्चरिंग नहीं होगा। वहीं पे दूसरा है बैच Manufacturing System या फिर प्रोसेस। देखिए बैच का मतलब क्या होता है, एक क्वांटिटी और consignment of goods produce at one time, यानी एक टाइम पे बहुत सारे आइटम को प्रोड्यूस करना वो क्या कहलाता है, बैच कहलाता है। जैसा कि हमने शूज़ के एग्जाम्पल लिया तो शूज़ में क्या है कि Batch Production होता है, वहाँ पे आठ नंबर साइज़ का आपने जो है हंड्रेड यूनिट एक दिन में बना दिया तो ये पूरा बैच हो गया। एक दिन में हंड्रेड यूनिट आठ एट साइज का शूज़ बनाया, बैच हो गया। दूसरा बैच नौ नंबर का गया, तीसरा बैच छः नंबर का गया। तो ये batch manufacturing system process, a method whereby a group of identical products are produced simultaneously rather than one at a time. तो यहाँ पे एक आठ का बनाया, दूसरा नौ का बनाया, इस तरीके से नहीं, एक दिन आपने आठ का ही बनाया, एक दूसरे दिन आपने नौ का बनाया, तो साइमल्टेनियसली आप जो है प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहे हो, भाई आइडेंटिकल प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रहे हैं एट अ टाइम, जैसे कि एग्जांपल शूज़ का हमने दिया। क्लियर। दूसरा है, तीसरा है Project manufacturing System या फिर Project manufacturing Process. तो यहाँ पे क्या है, कस्टमाइज्ड होता है, कस्टमाइज्ड प्रोडक्ट्स आर मेड। अब सपोज करें कि आपको अपना घर बनवाना है तो आपके अकॉर्डिंग, आपको अपना डिज़ाइन के अकॉर्डिंग बनवाना है, तो इस टाइप के जॉब को हम क्या कहते हैं, इस टाइप के Manufacturing System को क्या कहेंगे, कस्टमाइज। आपको चाहिए एक ऐसा लैपटॉप जहाँ पे वन टी बी जो है आपका हार्ड डिस्क हो, फोर जी बी रैम हो, मॉनिटर उसका जो है थर्टी टू इंच का हो, कीपैड आपको डिजिटल चाहिए, टच स्क्रीन चाहिए। तो इस तरीके से जब आप अपने अकॉर्डिंग जब कोई प्रोडक्ट बनवाते हो ना, तो उसको Project manufacturing System कहा जाता है, to fulfil specific customer demand. तो यहाँ पे क्या है, आप स्पेसिफिक कस्टमर की डिमांड को फुलफिल करने के लिए आप जो है Project manufacturing System अपनाते हैं। तो जैसे कि आपने देखा होगा, ये खासकर ना जो Project होता है ये लार्ज और एक्सपेंसिव प्रोडक्ट के लिए होता है। An operation design to produce large expensive specialised product such as custom homes हो गए, डिफेंस वेपन्स हो गए, एयरक्राफ्ट कैरियर्स हो गए, सबमरीन हो गए, एयर स्पेस प्रोडक्ट हो गए, such as passenger plane and space shuttle हो गए। तो ये सब क्या है, एक्सपेंसिव और लार्ज होते हैं और स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है। तो स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए होते हैं, तो उस टाइप के मैन्युफैक्चरिंग के लिए हम कहते हैं Project manufacturing. अब टाटा है तो टाटा जो है आर्मी के लिए जो है ट्रक्स बना रही है, बस बना रही है, तो वो क्या हो जाएगा, Project manufacturing System हो गया। क्लियर। तो होप आपको क्लियर होगा कि क्या है कॉन्टिन्यूअस Manufacturing System, क्या है इंटरमिटेंट Manufacturing System, क्या है mass, batch, job based and project manufacturing system. Wish you all the best, keep watching.